बैंक निफ्टी और निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कल है तीन जून और तीन जून के बेस पे आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे फैक्ट्स पेश करूंगा जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। अगर आप इस वीडियो को एक हज़ार लाइक they देते थे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। आइए शुरू करते हैं। पीछे चलते हैं दो हज़ार उन्नीस में, जहां पे इलेक्शन का रिजल्ट आया था तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को, लेकिन उसका आखिरी चरण का जो इलेक्शन था वो था आपका उन्नीस मई को। उस दिन थी छुट्टी और अगला दिन मार्केट खुला बीस तारीख को। तो कैसा खुला था उस बारे में जान लेते हैं। उससे पहले जरा आप ये सुन लीजिए कि उन दो हज़ार उन्नीस में भी आ, जो एग्जिट पोल आया था वो एग्जिट पोल के बेस पे मार्केट ने इतना बड़ा एक जंप दिया था। आइए देखते हैं वो क्या था। ये रहा अठारह तारीख का, माफ कीजिए ये सत्रह तारीख का है और ये जो कैंडल आप देख रहे हैं ये है बीस तारीख का। उन्नीस मई को था लोकसभा इलेक्शन का चरण का आखिरी इलेक्शन, फेज का आखिरी इलेक्शन था। अब मार्केट कहां पर खुल रहा है देखिए कितना बड़ा गैप अप है। ये सत्रह तारीख और ये बीस तारीख, बीच में अठारह उन्नीस तारीख, अठारह तारीख था शनिवार, उन्नीस तारीख था रविवार। ये मार्केट देखिए कितना बड़ा गैप अप खुला है और उस गैप अप खुलने के बाद मार्केट और भी ऊपर गया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि, और ये एग्जिट पोल आने के बाद हुआ है। एग्जिट पोल कब आया? रविवार शाम को आया, उन्नीस तारीख दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस शाम को आया एग्जिट पोल और मार्केट देखिए अगले दिन कितना बड़ा गैप अप खुला। अब बात करते हैं कि अगर ऐसा हुआ कल के दिन, क्योंकि हमने देखा कि एग्जिट पोल में इस बार दो हज़ार चौबीस में एग्जिट पोल भी लगभग यही बता रही है कि एनडीए को सबसे ज्यादा सीट मिल सकता है। अगर ऐसा होता है तो कल के दिन भी मार्केट फिर से आपको बहुत बड़े गैप अप के साथ खुल सकता है, ऐसा संभावना है, ऐसे लगाया जा सकता है। अब आइए मैं आपको चार्ट पे लेकर चलता हूं कि वहां पर मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है, उस बारे में आपको एक बार मैं झलक दिखला देता हूं। अब हम आ गए बैंक निफ्टी के चार्ट पे, जो मार्केट हमको शुक्रवार को बंद होता हुआ दिखा अड़तालीस हजार नौ सौ तिरासी पे, जो पिछले दिन के क्लोज से लगभग मार्केट बहुत अच्छा खासा और ऊपर जाके तीन सौ पॉइंट और ऊपर जाके मार्केट बंद हुआ। लेकिन ये सिर्फ तीन सौ पॉइंट देखने के लिए लग रहा है। एक मैं आपको बात बता दूं कि मार्केट इस जगह पे बहुत ज्यादा इनडिसिसिव था, मार्केट कंफ्यूज्ड था कि मार्केट को करना क्या है, मार्केट को ऊपर जाना है नीचे जाना है। क्योंकि मार्केट का दिन भर का जब मैं आपको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे पूरा मुआयना करके दिखाऊंगा तो हमने देखा कि मार्केट पूरी तरीके से बहुत नीचे भी गया और मार्केट उतना ऊपर भी आया था। इसका मतलब यह है कि मार्केट में अब एक चीज क्लियर हो गया है, अभी जो मैंने थोड़ी देर पहले आपसे अर्ज किया है कि एग्जिट पोल में एनडीए को सबसे ज्यादा वोट शेयर मिलता हुआ दिख रहा है, तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कि कल के दिन मार्केट गैप अप खुले, ऐसा हो सकता है। लेकिन हमको चारों तरफ से चीजों को समझना पड़ेगा। देखिए, अगर मार्केट अब कल के दिन चारों अगर मार्केट गैप अप खुलता है, अब बात आती है कि गैप अप अगर खुलता है तो कितना बड़ा गैप अप खुलेगा या कितना बड़ा गैप डाउन खुलेगा या कहां तक जाएगा। हिस्ट्री के हिसाब से तो मार्केट में अभी तेजी आनी चाहिए। कई बार बड़े-बड़े नेताओं ने भी कह दिया है कि 4 जून के बाद, लेकिन मैंने आपसे कई बार कहा है कि 4 जून से ज्यादा इंपॉर्टेंट का जो ट्रेडिंग के नजरिए से वो 3 जून होगा। वो 3 जून इसलिए होगा क्योंकि शनिवार को इलेक-, शनिवार का इलेक्शन था, आ, लास्ट वाला एग्जिट पोल आएगा, उसके हिसाब से मार्केट जब खुलेगा तो मार्केट एक लंबी छलांग लगाएगा। अगर मार्केट के विपरीत, मार्केट के सोच के विपरीत आता है, मार्केट का सोच पहले से बना हुआ है कि मार्केट में आएगा तो एनडीए ही, ऐसा मार्केट ने पहले सोच बना के रखा था, इसलिए देखिए एक रैली आपको शुरुआत में दिख रहा है। हाँ, दो दिन अट्ठाईस उनतीस, उनतीस तारीख को दो दिन हमने यहाँ पे कंसोलिडेट होते हुए देखा, बाद में फिर से 30 और 31 मार्केट अच्छा खासा ऊपर चला गया। अब बात आती है कि मार्केट अब जब गैप अप खुलेगा तो कितना बड़ा गैप अप खुल सकता है। देखिए, इतिहास की तरफ जाएंगे तो हमें इतिहास ये बताता है कि ऐसे समय पे 800 से 1000 पॉइंट का गैप अप खुलने का एक अनुमान रहता है। अगर इतना नहीं भी खुलता है तो मार्केट चढ़ता बहुत ज्यादा है, ऐसा संभावनाएं है, ठीक है। तो अगर ऐसी संभावनाएं होती है तो मार्केट आपको कल के दिन तीस, अ, 3 जून को मार्केट कितना बड़ा गैप अप खुलता हुआ दिख सकता है। मार्केट लगभग लगभग बंद हो रहा है 49,000 पे। अब हम यहाँ पे अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो मार्केट 50,250, अभी मार्केट का जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की अगर मैं बात करता हूं, मैं आपको यहाँ पे एक बार स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एक बार थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, तो चीजें थोड़ा सा यहाँ पे सुविधा हो जाएगा आपके लिए। हाँ देखिए, अभी अगर मैं सिर्फ कल की बात करूं या अ-, अगले आने वाले हफ्तों की बात करूं तो मार्केट में हम जो चढ़ाई है वो लगभग हम वापसी देखेंगे 51,171 से मार्केट को वापस आता हुआ देख सकते हैं अगले हफ्ते तक। अगले हफ्ते तक हम 51,171 से वापस आते हुए देख सकते हैं। लेकिन ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं। लेकिन अगर मैं कल की बात करूं तो मैं जिस तरीके से मैंने कहा कि मार्केट 800 से 1000 पॉइंट का गैप अप हो सकता है, ऐसा जरूर नहीं होगा ही होगा, लेकिन हाँ इतना बड़ा गैप अप अगर नहीं भी खुलता है तो एग्जिट पोल के अनुसार मार्केट में हमको चढ़ाई दिख सकता है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट कल अगर बड़ा गैप अप ना भी हो, छोटा मोटा 50, 100, 150, 200 पॉइंट का भी अगर गैप अप हो तो मार्केट चढ़ बहुत सकता है कल के दिन। इस बात का आप पहले अंदेशा कर लीजिएगा। अब यहां पर जब हम आते हैं तो हमें यहां पे कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा।
मार्केट अगर सीधा एक छलांग में 1000 पॉइंट का अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो याद रखिए कि आपको याद होगा 49,960 के आसपास मार्केट गया था, आपको अगर याद होगा। ये देखिए, ये लास्ट वाला, ये मैं बात कर रहा हूं मई महीने की। ये देखिए ये कितना है, माफ कीजिएगा मैंने थोड़ा कम बोल दिया, 49,993 ये पिछले महीने में अप्रैल महीने का है, माफ कीजिएगा अप्रैल महीने का मार, मार्केट ने हाई लगाया था। ये देखिए ये वाला हाई है 49,993, ये वाला कैंडल है। इसका मतलब ये है कि मार्केट जिस जगह पे अब बंद हुआ है उस जगह के हिसाब से ये मार्केट जहां पे बंद हो रहा है forty nine, forty eight thousand nine hundred eighty three और मार्केट ने पिछला अपना हाई लगाया था 49,993। तो मार्केट अगर किसी कारण से फिर से 1000 पॉइंट का अगर मार्केट गैप अप होता है तो शुरुआती दौर पे ऐसा संभावना है कि मार्केट में शुरुआत में आपको थोड़ा सा हल्का फुल्का वहां पे नीचे आता हुआ मार्केट दिख सकता है। इस बारे में आश्वस्त रहिएगा शुरुआती दौर में। फिर मार्केट अपने आप धीरे धीरे करके प्राइस एक्शन के साथ हो सकता है और ऊपर चले जाए या वहां से फिर नीचे ही रह जाए, लेकिन ये तय करेगा मार्केट का शुरुआत का आधा घंटा, ये मार्केट का शुरुआत का आधा घंटा तय करेगा। हो सकता, देखिए मार्केट बड़ा गैप अप अगर खुलता है तो ज्यादातर होता यह है कि मार्केट में आपको मोमेंटम कम दिखता है, लेकिन चूंकि अभी एक बड़े इवेंट की बातें हो रही है तो ऐसे समय पे मार्केट की एक रैली भी हम देख सकते हैं। और इसी को दूसरे शब्दों में, दूसरे नजरों से देखेंगे, मार्केट अगर कल 50, 100, 200 पॉइंट भी होता है, मान लीजिए 49,100 के पास से मार्केट अगर शुरू होता है तो मार्केट में हम बड़ी रैली देख सकते हैं जो मार्केट को सीधा कल ही के दिन 50,000 तक ले जा सकता है। इस बारे में आपको बिल्कुल निश्चिंत हो जाना चाहिए कल के दिन के लिए। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके चलता हूँ, वहां पे हम चीजों को और थोड़ी सी गहराई से देखेंगे तो हमें यहाँ पे चीजें और आसान दिखता हुआ नजर आएगा। सबसे पहली बात कि मार्केट यहाँ पे एक बहुत दिनों के कंसोलिडेशन पे है। ये बहुत दिन का मैं किस बारे में जिक्र कर रहा हूं, मैं 24 तारीख से जिक्र कर रहा हूं। देखिए 24 तारीख से एक हाई लगाया था, वहां से मार्केट फिर नीचे आया 28 तारीख को, फिर 29 तारीख से लेके 30-31 तारीख तक मार्केट लगातार एक रेंज में है। अब मार्केट इस दिन से एक अच्छा खासा हाई बनाने के चेष्टा में है। अब ऐसे समय पे एग्जिट पोल आने से मार्केट को और एक नई एक ताकत मिलेगी कल के दिन और मार्केट एक अच्छा खासा हाई लगा सकता है। इस हाई लगाने के पीछे मार्केट का एक अपना ही रंग रूप आपको कल कल दिख सकता है। लेकिन याद रखिएगा कि ऐसे समय पे प्रीमियम्स काफी हाई होंगे।
तो बहुत ज्यादा सिर्फ गैप अप खुल रहा है और मार्केट बड़ा भागेगा ऐसा सोच के अगर आप ट्रेड करने आ रहे हैं, मेरे ख्याल से आपकी पैसे की बहुत बड़ी बर्बादी हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पे जब आप प्राइस एक्शन को अपना सब कुछ मानेंगे तो ही जाके आप पैसे कमा सकते हैं। सिर्फ गैप अप खुलने से या बड़े इवेंट के होने से आप पैसे कमा ही लेंगे ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। मैं बार-बार कहता हूं, इस साल के बजट ने बहुत लोगों को सीख दिया है कि सिर्फ हिस्ट्री देख के ट्रेड लेना जरूरी नहीं है कि वो सही होगा। पिछले बार हुआ है इस बार भी होगा, ऐसा नहीं होता है। इसलिए हर बार मार्केट में चीजों को मार्केट के हिसाब से देखिए, मन के हिसाब से नहीं कि मैं जो सोच के बैठा हूं मार्केट बिल्कुल वैसा करेगा और उस हिसाब से उस उतने नंबर से उतने पैसे से आप ट्रेड करने आएंगे। तो इन सब छोटी-छोटी बातों का थोड़ा ध्यान रखना जरूरी है। आइए अब हम थोड़ी देर हमारे निफ्टी के ऊपर चलते हैं और निफ्टी को देखते हैं कि निफ्टी को किस तरीके से अगले दिन ट्रेड किया जा सकता है। निफ्टी की बात करेंगे तो निफ्टी ने अपना क्लोज दिया था 22,530 पे, जो पिछले दिन के क्लोज से मार्केट फिर भी लाल रंग में ही बंद नहीं हुआ है। इस बार मार्केट बंद हुआ है ग्रीन कलर में, लेकिन बहुत बड़ा फर्क मार्केट ने 5 दिन से कुछ अच्छा दिखाया नहीं था। मार्केट लगातार एक गिरावट के जोन में था। ये था शब्द मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि एग्जिट पोल आ चुका है, मार्केट उस हिसाब से अब रिएक्ट कर सकता है। अब मार्केट इन दिनों में, अगर मैं सिर्फ कल की बात करूं तो मार्केट में इतनी ताकत कल बन सकती है कि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे पहुंच सकता है, जो आपका चला जाता है लगभग लगभग इस ऑल टाइम हाई को अगर मैं देखता हूं तो फिलहाल ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ही मार्केट के लिए सबसे अच्छा काम करेगा, जो होगा तेईस हजार अट्ठानवे, तेईस हजार सौ, तेईस हजार एक सौ दस। ये समझ लीजिए कि मार्केट आज जहां पे बंद हुआ है 22,530 पे, कल के दिन हो सकता है मार्केट आपको बड़े गैप अप के साथ खुलता हुआ दिख सके। लेकिन मैं बार-बार एक ही चीज को रिपीट कर रहा हूं, ऐसा जरूरी नहीं है कि हिस्ट्री जो कर चुका है वो फिर से रिपीट होगा, ये जरूरी नहीं है। हाँ, हमें तैयारी जरूर रखनी चाहिए, लेकिन मार्केट कहाँ पे खुल रहा है इस पे तो आप ट्रेड भी नहीं कर सकते, वो तो दिन जब शुरू होगा उसके बाद बातें करते हैं। चलिए हम मान लेते कि मार्केट एक बड़ा गैप अप खुलता है, तो ऐसे समय पे शुरुआत में ही मार्केट आपके इस ट्रेंड लाइन से टकरा सकता है। इस ट्रेंड लाइन से अगर टकराता है, ये कौन सा ट्रेंड लाइन है, 23,100 का। ध्यान से सुनिएगा इस बात को। मार्केट अगर इसके नीचे खुलता है तो बहुत पॉसिबल है कि मार्केट यहाँ पे अगर खुलता है कहीं बीच में धीरे धीरे अगर ऊपर चला जाता है तो मार्केट वहां पे जाके अगर रुकता है और उसके बाद अगर ब्रेकआउट होता है तो मार्केट और ऊपर जाएगा, जो मार्केट को 23,500 तक भी लेके जा सकता है। इतनी ताकत मार्केट में पैदा हो जाएगी। लेकिन इसके लिए मार्केट को 23,100 पे रुकना पड़ेगा।
लगभग आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा रुकना पड़ेगा। उसके बाद जब ब्रेकआउट आएगा उसी के बाद ही मार्केट 23,500 तक पहुंच सकता है। ये नंबर्स बहुत बड़े सुनाई दे रहे हैं, बड़े बड़े दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये एक दिन में शायद ना हो, लेकिन होने की संभावना है। कंडीशन मैंने आपको बता दिया है, 23,100 पे मार्केट को रुकना पड़ेगा और वहां से ब्रेकआउट देना पड़ेगा। अगर ना रुक के मार्केट सीधा सीधा निकल जाए तो क्या होगा, तो मुश्किल होगा, क्योंकि मार्केट जब सीधा सीधा ऐसे बड़े रेजिस्टेंस के पास से सीधा सीधा निकलता है तो ज्यादा पॉसिबिलिटीज होती है कि मार्केट दोबारा वापस रि-, एक रिटेस्ट करने के लिए दोबारा उस ट्रेंड लाइन तक पहुंचे। तो ऐसे समय पे आपका बहुत ज्यादा मोरल डाउन हो सकता है, आपको लगेगा अरे मार्केट तो बहुत ज्यादा गिर रहा है, बेहतर है कि ऐसे एग्जिट कर जाए, हमारा नुकसान ज़्या-, तो इसीलिए मार्केट अगर एक वन वे में लगातार लगातार ऊपर की ओर दिशा में जा रहा है और 23,100 को क्रॉस करके भी ऊपर जा रहा है तो वहां पे आपको थोड़ा सा सचेत हो जाना चाहिए, मार्केट रिटेस्ट करता जरूर है ऐसे स्थिति पे। तो बेहतर होगा कि आप 23,100 के लेवल को दिमाग में रखिए। हाँ, 23,100 को दिमाग में रखने के बाद मार्केट का ये जो पूरा इलाका है इसको भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा। ये इलाका कौन सा है, देखिए मैं आपको एक एक चीजें समझा देता हूं। अगर मार्केट 22,800 के पास के ऊपर, 22,800 के ऊपर, 22,830, 22,850 ऐसे लेवल पे मार्केट अगर आपको खुलता हुआ दिखता है तो वहां से हमने कई बार इस, इस नंबर को, हमने इस लेवल को डिस्कस किया है। 22,800 अपने आप में बहुत बड़ा रेजिस्टेंस भी है, सपोर्ट भी है। मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर खुलता है तो हमें बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी उसकी ऊपर की ऊपर की दिशा में जाने के लिए, क्योंकि मार्केट 22,800 को बड़ा ध्यान से उस पर काम कर रहा है, कई बार काम कर चुका है। ये जो आप लेवल्स देख रहे हैं, ये देखिए 22,800 है कहाँ, मैं आपको ध्यान से दिखा देता हूँ, पहले इसको हटा देता हूँ, ये हट गया है, ये देखिए 22,800 है। इस लेवल के हिसाब से मार्केट को मैं थोड़ा सा, ये देखिए ये पूरा का पूरा ये 22,800 का लेवल है, तो मार्केट इस लेवल को बहुत ज्यादा रेस्पेक्ट करेगा जरूर। तो 22,800 के ऊपर अगर मार्केट खुलता है तो वहां से हमको शार्प बाइंग कल दिख सकते हैं और मार्केट में रैली दिख सकता है, और ये आपको ले जाएगा शुरुआती दौर में ही 23,100 तक, और उसके बाद अगर मार्केट कंसोलिडेट करता है तो फिर मार्केट को हम वहां से और ऊपर जाता हुआ देख सकते हैं। वीडियो अगर, अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता, तब तक के लिए जय हिंद।